क्या आपके भी मन में ये सवाल आया है कि aliens और ai aliens में हमारे लिए ज़्यादा खतरनाक क्या होगा? चलिए इन दोनों को पहले अच्छे से समझते हैं। aliens का मतलब ये कि वो लोग हमारे जैसे ही हैं, बट हमसे ज़्यादा एडवांस हैं और space की किसी दूसरे कोने में रह रहे हैं। और ai aliens का मतलब ये है कि वो लोग हमसे ज़्यादा एडवांस तो ऑब्वियसली हैं, बट वो लोग अब अनकंट्रोल हो चुके हैं। तो अगर इन दोनों में से किसी ने हमारी पृथ्वी पर हमला किया तो कौन ज़्यादा खतरनाक होगा? इस सवाल का जवाब इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आप इस चीज़ को पॉजिटिव या नेगेटिव वे में लेते हो। अगर आप सोचते हो कि ai aliens और aliens दोनों ही अच्छी तरीके से बिहेव करेंगे, हमसे हमसे लड़ेंगे नहीं, तो दोनों ही हमारे लिए बेनिफिशियल साबित होंगे। क्योंकि अगर दोनों ही सिविलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा एडवांस होंगी हमसे, तो उनके पास हमारे जैसी जो मिस्ट्रीज हैं हमारे पास उनके जवाब भी होंगे, और जब हमें उनके जवाब पता चलेंगे तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा और कई सारी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में हमें पता चलेगा जो कि अभी तक हम अचीव नहीं कर पाए हैं। लेकिन हाँ, अगर आप इन दोनों को नेगेटिव वे में लेते हो तो ये दोनों ही इंसानी प्रजाति को ख़त्म करने का दम रखते हैं। यानी आप एक बार खुद सोच कर देखिए, या फिर टर्मिनेटर जैसा एक रोबोट या फिर सुपरमैन जैसा एक आदमी आकर इंसानों पर हमला कर दे तो क्या होगा। बट हाँ, मुझे पर्सनली लगता है कि जो aliens होंगे वो हमारी पृथ्वी के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं, क्योंकि कुछ भी हो बट हमें इंसानों ने उन aliens को डेवलप किया है, यानी ai aliens को। अब वो चीज़ मैटर नहीं करती कि हमने किया है या फिर हमसे बहुत दूर रहने वाले aliens ने, बट काफ़ी हद तक चांसेस हैं कि अगर हम उन्हें डेवलप कर रहे हैं तो कुछ ऐसा सिस्टम भी बनाएंगे जो कि अनकंट्रोल उन्हें ना होने दे और हम ही उनके मालिक बने रहें। और जब तक एआई कॉन्शियस नहीं होगी तब तक वो हमारी ही बातें मानेंगी, यानी तब तक उनके बिहेवियर पर हमारा ही कंट्रोल रहेगा। बट अगर कहीं से एलियन आ जाते हैं तो उनके बिहेवियर पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहेगा। अगर वो हमें मारना चाहते हैं तो मारेंगे ही, ख़त्म करना चाहते हैं तो ख़त्म करेंगे, हम उसका कुछ नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, एक चीज़ है जिसका कलर आप बता सकते हैं, वो है सब्सक्राइब बटन, तो जल्दी से बदल दीजिए।